नमस्ते फ्रेंड, मैं Savita Agarwal cooking with Savita में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी को पत्ता गोभी को बारीक चीर कर किस तरह स्टोर करते हैं यह बताने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं पत्ता गोभी को बारीक चीर कर स्टोर करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है यह देखते हैं। पत्ता गोभी को बारीक चीर कर स्टोर करने के लिए हमें इन इन चीज़ों की आवश्यकता है। आवश्यकता अनुसार इस तरह का पत्ता गोभी ले लीजिए। तो आइए देखते हैं लिए हुए इस पत्ता गोभी को चक्कू के सहायता से बारीक किस तरह चीरते हैं यह देखते हैं। सबसे पहले लिए हुए पत्ता गोभी को इस तरह लंबे पीसेस में कट कर लीजिए। पत्ता गोभी को इस तरह लंबे पीसेस में कट करने के बाद इस लंबे पीसेस के इस तरह छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। अगर आपने मेरे Cooking With Savita इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो देखिए, इस तरह लिए हुए पत्ता गोभी को बारीक पीसेस में कट कर लिया है। इस तरह पत्ता गोभी के बारीक पीसेस में कट किए हुए इस पत्ता गोभी को धोकर साफ कर कर सब्जी बनाने के लिए, चावल में डालने के लिए, चाइनीज़ के चावल बनाने के लिए, इस तरह बहुत सारी रेसिपी में बारीक कट किए हुए पत्ता गोभी के पीसेस का इस्तेमाल कर सकते हो। पत्ता गोभी को बारीक चीरने के इस रेसिपी के वीडियो को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और इस रेसिपी के बारे में अपना अनुभव नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और मेरी दूसरी रेसिपी के वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए, जिससे मेरे इस चैनल को आगे बढ़ाने में आपका सपोर्ट मिलेगा। पत्ता गोभी के बारीक कट किए पीसेस को फ्रिज में आठ से दस दिन के लिए स्टोर कर कर रख सकते हो। तो मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। पत्ता गोभी के बारीक पीसेस को कट करने के इस रेसिपी के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.